आप एक घर खरीदने वाले हैं और आपको अनुमान लगाना है कि वो घर कितना बड़ा होगा और ऐसा करने के लिए आपको उस घर की नींव का क्षेत्रफल निकालना है और आपके पास उस घर का नक्शा मौजूद है जो ऐसा दिखता है, ऐसा कुछ, और आपको इसका क्षेत्रफल निकालना है। तो ये आप किस प्रकार से कर सकते हैं? हम्म, आपको पता है कि एक आयत का क्षेत्रफल कितना होता है, किंतु ये जो आकृति है ये तो आयत के समान नहीं दिखती, फिर हम इसका क्षेत्रफल किस प्रकार से निकालेंगे? खैर, यहाँ पर अच्छी बात यह है कि हम इस आकृति को कई सारे आयतों में बांट सकते हैं और अगर हम अलग-अलग उन आयतों का क्षेत्रफल निकालकर सारे आयतों को जोड़ दें, सारे आयतों के क्षेत्रफलों को जोड़ दें, तो हमें इस नींव का क्षेत्रफल मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं, अगर हम यहाँ से शुरू करें तो ये वाली जो हमारी लंबाई है ये है 20 फुट के बराबर, ये भी है 20 फुट के बराबर, और इसको मैं अगर यहाँ से जोड़ देती हूँ इस प्रकार से, तो ये वाला जो हमारा आयत है ये हो जाएगा 20 फुट और ये वाली भुजा भी है 20 फुट, और क्योंकि ये एक आयत है तो हमारी इस भुजा का मान भी होगा 20 फुट और इस भुजा का मान भी होगा 20 फुट, और इसका क्षेत्रफल कुल कितना होगा? इसका क्षेत्रफल यहाँ जो मैं ऐसे रंग रही हूँ, इस आयत का क्षेत्रफल होगा 20 गुणा 20 फुट। ये तो हमारे इस आयत का क्षेत्रफल हो गया। अब इसी प्रकार से यदि मैं ये वाला आयत ले लूँ, ये वाला, तो इसका क्षेत्रफल कितना होगा? यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इस आयत की लंबाई 26 फुट के बराबर है और इसकी जो चौड़ाई है वो कितनी होगी? अगर ये वाली भुजा बराबर है 20 फुट के और इतना सा हिस्सा जो है उस भुजा का ये 5 फुट है, तो ये जो बाकी हिस्सा होगा ये कितना होगा? ये हो जाएगा 15 फुट के बराबर, ये होगा 15 फुट। क्यों? क्योंकि हमारी ये भुजा बराबर होनी चाहिए इस भुजा के, और अगर इतना हिस्सा 5 फुट है तो जाहिर सी बात है ये हिस्सा 15 फुट के बराबर होगा। तो अब इसका क्षेत्रफल कुल कितना होगा? इसका क्षेत्रफल होगा, इसमें मैं जोड़ दूंगी इस क्षेत्रफल को, ये बराबर होगा 26 गुणे 15 फुट के। तो चलिए अब हम इस आयत को ले लेते हैं। ये वाला जो आयत है हमारा, ये पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये बड़ा वाला आयत अगर मैं ले लूँ तो इसका क्षेत्रफल कुल कितना होगा? हम यहाँ से कह सकते हैं कि इस भुजा का मान है 18 फुट और इस वाली भुजा का मान कितना होगा? चलिए देखते हैं। ये है 8 फुट के बराबर, ये है 20 फुट, तो 8 और 20 हो गया 28 फुट और ये है 26 फुट, और 28 धन 26 हो गया 54 फुट के बराबर। तो हमारी ये वाली लंबाई होगी चौवन फुट के बराबर। और इसी प्रकार से इस आयत का क्षेत्रफल कितना होगा? इसका क्षेत्रफल हो जाएगा चौवन गुणे अट्ठारह फुट, मैं इसे यहाँ जोड़ देती हूँ, चौवन गुणे अट्ठारह फुट के बराबर। और अंततः हमारे पास बचा ये वाला आयत, और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इस आयत की लंबाई है 25 फुट और इसकी चौड़ाई है 15 फुट के बराबर। तो इसका क्षेत्रफल कुल कितना होगा? तो इसका क्षेत्रफल हो जाएगा कुल 25 गुणे 15 फुट के बराबर। तो चलिए अब हम इसका मान निकाल लेते हैं और देखते हैं कि कुल इसका क्षेत्रफल कितना होगा।
यहाँ से हम कह सकते हैं कि 20 गुणे 20 बराबर होगा, ये बराबर होगा 400 वर्ग फुट के और 26 गुणे 15। चलिए देखते हैं कि ये कितना होता है। यदि मैं 26 का गुणा कर दूं 15 में तो मुझे क्या मिलेगा, पाँच छह तीस होता है, यहाँ हाथ में आया तीन, पाँच दूनी दस, तीन तेरह और दस गुणे छब्बीस होता है दो सौ साठ के बराबर। तो इसको मैं जोड़ दूं तो मुझे मिलेगा छः तीन नौ दो एक तीन, ये हो गया तीन सौ नब्बे वर्ग फुट। ठीक है, अब हम चौवन गुणे अट्ठारह कर लेते हैं। तो चौवन गुणे अट्ठारह कितना होगा, चलिए करते हैं। आठ गुणे चार, आठ चौक बत्तीस होता है, हाथ में आया तीन, आठ पचे चालीस, तीन तिरालीस और फिर दस गुणे चौवन हो गया पाँच सौ चालीस के बराबर। तो अब अगर मैं इसको जोड़ दूं, यहाँ से मुझे मिलेगा चार तीन सात और पाँच चार नौ, तो ये चौवन गुणे अट्ठारह हो गया नौ सौ बहत्तर के बराबर। और अंततः है हमारे पास पच्चीस गुणे पंद्रह, पच्चीस गुणे पंद्रह, हम्म, हमने छब्बीस का गुणन किया था पंद्रह में तो मुझे तीन सौ नब्बे मिला था। अब यदि मैं इसमें से पंद्रह और घटा दूं तो मुझे पंद्रह गुणे पच्चीस मिलेगा। तो चलिए तीन सौ नब्बे में से अगर मैं पंद्रह घटा दूं तो मेरे पास बचेगा कितना, तीन सौ पचहत्तर। तो अब अगर मैं इन सभी मानों को जोड़ दूं और ये सभी मान हमारे इन चारों आयतों के क्षेत्रफल हैं, अगर मैं इन सभी क्षेत्रफलों को जोड़ दूं तो मुझे अपने इस घर की नींव का कुल क्षेत्रफल मिल जाएगा। चलिए इनको जोड़ते हैं। हमें जोड़ना है चार सौ में तीन सौ नब्बे, नौ सौ बहत्तर और तीन सौ पचहत्तर। चलिए इसको जोड़ते हैं और देखते हैं हमें क्या मिलेगा। तो यहाँ से शून्य शून्य और दो धन पाँच हो गया सात के बराबर और नौ सात सोलह, सोलह और सात होता है तेईस, हाथ में आया दो, चार दो छः तीन नौ, नौ नौ अट्ठारह, अट्ठारह तीन इक्कीस। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि इन सभी का जो योग है वो है दो हज़ार एक सौ सैंतीस वर्ग फुट के बराबर। यहाँ से हमारे इस घर की नींव का क्षेत्रफल है दो हज़ार एक सौ सैंतीस वर्ग फुट।